तो शुरू करते हैं हमारे सबसे पहले कॉन्सेप्ट वीडियो से, जिसका नाम है Soil Erosion and Desertification। तो Soil Erosion क्या होता है? जब टॉप सॉइल, जो फर्टाइल सॉइल है, वो अगर इरोड हो जाए, अगर वो रिमूव हो जाए easily due to human activities, उसको हम Soil Erosion बोलते हैं। और ऐसा किन-किन चीज़ों से हो सकता है अगर हम स्पेसिफिकली देखें तो? तो अगर ओवर कल्टिवेशन होगा तो Soil Erosion होने के पूरे-पूरे चांसेस हैं। उसके साथ-साथ अगर अनरेस्ट्रिक्टेड ग्रेजिंग है, मतलब कि अगर हम ओवर ग्रेजिंग करा दें, अगर हम अपने कैटल को बहुत लंबे समय के लिए फील्ड पर छोड़ दें, तब भी क्या होगा, Soil Erosion होने के पूरे-पूरे चांसेस होंगे। उसके साथ-साथ अगर हम डिफॉरेस्टेशन करेंगे, क्योंकि जो पेड़ों की जड़ें होती हैं वो सॉइल को टाइटली पकड़ कर रखती हैं, अगर हम पेड़ों को काटेंगे तो फिर अगेन टॉप सॉइल के रिमूव होने का ईजिली चांस है और Soil Erosion कॉज हो सकता है। इसके साथ ही साथ अगर पुअर इरिगेशन प्रैक्टिसेस परफॉर्म होती हैं, अगर इरिगेशन प्रॉपरली नहीं किया जाता है, तब भी Soil Erosion के पूरे-पूरे चांसेस हैं। और उसके साथ ही साथ अगर एरिड पैचेस देखे जाएँ लैंड पर, तब भी Soil Erosion कॉज हो सकता है। और ऐसा होने से होगा क्या, सॉइल पूरी तरह से इनफर्टाइल हो जाएगी और डेजर्ट क्रिएट हो जाता है। और डेजर्ट पे तो आप क्या कर सकते हैं, क्या आप एग्रीकल्चर परफॉर्म कर सकते हैं, क्या आप उस पर क्रॉप्स ग्रो कर सकते हैं? हम नहीं कर सकते। तो इसी को हम बोलते हैं Desertification। और Desertification एक बहुत बड़ा कॉज है जो इंक्रीज्ड अर्बनाइजेशन की वजह से कॉज होता है।